एक बात और कि आप कटफ पटफ के ज्यादे चक्कर में ना पढ़े प्रडिक्शन में को कि एससी बहुत फास्ट काम करें जितनी देर माप प्रडिक्शन करोगे न कि यह कटफ जाएगी यह होगा रोगा तो आप अभी से मेंस की त्यारी में लग जाए चली रहा है उसकी दो क्लासे अभी तक हो चुकी है इस्ट्वेंट मस तरीके से पढ़ रहे तो आप भई प्री में भी वही पढ़ना मेंस भी पढ़ना से लिए बस तो सेम यह तो आप अपनी तैयारी को कंट्यूरस रखें यह कटप पडप के चक्कर में ना पढ़े चलु लेकिन मैं यह नहीं स सवाल आया data interpretation जिसको थोड़ा बहुत कैलकुलेटिव बनाने की चांसे उसमें भी नहीं पूछा गया है बस add करके पूछ लिया कि बताओ इनको addition क्या होगा यह से कितना पर्षेंट ज्यादा है वह इन दौनों को जोड़के इनका ratio क्या होगा ऐसी चोटी चोटी बात इस ड रिलीवर किया है किसी बच्चे ने किसी भी टीचर के साथ अगर मन लगा के पढ़ा है तो इस टाइप के वो सारे को कर सकता था रही बात जीएस की तो जीएस में पहले कि तुलना में बहुत कठिन भी नहीं है और नहीं लेवल को बहुत जाद नीचे गिरा गया जीएस जो पेपर है वो easy to moderate level का इसमें दिक्कत क्या होती है कि जैसे 35 लाग से याद इस्टुएंट से फॉर्म बढ़ा अटेंडेंस 40% ही जानी है 15-17 लाग स्टुएंट जो है वो appear होंगे एक्जाम में SSE कहेगी कि लगबग 10-15% क्वालिफाई करा जाए तो लगबग 2-200,000 इस्टुएंट क्वालिफाई करे जाएंगे पेपर का लेवल आसान है इस्टुएंट जाद क्वालिफाई करने तो इस आपके थोड़ इसी cut-off बढ़ने के चांसिस हैं कि बच्चों का raw score जादे रहे तो overall paper easy आया है आपको अपना time waste करने की कोई ज़रत नहीं है कोई analysis की video या हवार तबड में last moment पर आपको पढ़ने की कोई ज़रत नहीं आप शान्ती से paper देख आई जितना आपने पढ़ा है वो sufficient है बस एक बार revise जरू करके जाएं